नमस्कार, आपका स्वागत है Asia News India में। मैं पूनम आपके साथ। हरियाणा के चरखी दादरी में एक भैंस की मौत के बाद मालिक ने पूरे गांव को मृत्युभोज दिया, जिसमें देसी घी से बना लजीज खाना खिलाया गया। परिवार का कहना था कि हमारी तीन पीढ़ियों ने इस भैंस का दूध पिया। इसके आने के बाद परिवार मालामाल हुआ। हमने मृत्युभोज के जरिए इसका कर्ज लौटाने की कोशिश की। चरखी गांव के पशुपालक सुखबीर ने बताया कि उनके पिता रिसाल सिंह के समय भैंस घर में जन्मी। अब उनतीस साल के बाद भैंस की मौत हुई। भैंस परिवार के लिए लकी साबित हुई। सब उसे परिवार का सदस्य ही मानते थे, इसलिए उसके क्रियाक्रम की अंतिम रस्में भी निभाई गई। सुखबीर ने कहा कि इस भैंस की वजह से हमारी पीढ़ियों के बच्चे और जवान और बुजुर्गों ने दूध पिया। इसके अलावा हमें उसकी वजह से कमाई भी हुई, जिसमें दूध के साथ उसकी हुई कटिया को तैयार कर आग बेचने में मुनाफा हुआ। सुखबीर ने बताया कि इस भैंस को वो लाडली कहते थे। इसने चौबीस बार कटिया को जन्म देकर रिकॉर्ड बनाया। यह कटिया आज भी चरखी गांव के ही पशुपालकों के पास है, जो उन्हें भी अच्छा दूध दे रही है। इस भोज कार्यक्रम में एंट्री पर भैंस की माला डाली फोटो भी लगाई गई, जिसमें लोगों ने आकर उसे श्रद्धांजलि दी। इस कार्यक्रम में गांव रिश्तेदार समेत बड़ी संख्या में लोगों ने हिस्सा लिया, जिन्होंने पशुपालक सुखबीर के भैंस प्रेम की खूब सराहना की। सुखबीर की तरफ से रखे गए भैंस के मृत्युभोज में कई लजीज पकवान रखे गए, जिसमें जलेबी, गुलाब जामुन, लड्डू, गोलगप्पे, पूरी सब्जी, सलाद और रायता भी शामिल था।
इसी के साथ बने रहें Asia News India के साथ। धन्यवाद।